मैंने बताया जैसे बंबाई से एटीएस की टीम थी और लोकल जो आयो था वो साथ में था और यहां अभी जुनागर में लाया गया जहां पर यह वहां वक्त हो रहा था उसके करीब यह पी डिविजन था तो पुलिस को इस बारे में कुछ पता था क्या पुलिस को यह परमिशन ऑफिशल इसने ली थी और यह नशा मुट्टि के नाम से ली थी तो पुलिस को पता था असलाम आलेकुम रहमतुल्ही वबराकातो प्यारे दोस्तों हक बयानी के लिए जेल जाना यह कोई नई बात नहीं हक बयानी के खातिर हजरत इमाम आजम अबु हनीफा भी जेल गए और हक बयानी की वज़े से हजरत अल्लामा फजल अवाद् हख खयराबादी भी जेल गए और आज जो है हक बियानी के वजह से ही हजरत अल्लामा मुफ्ती सल्मान अजहरी सहाब भी ATS के ट्रांजेट रिमांड पर हैं तो दोस्तो आज हम आप से बात करने वाले हैं कि आखिर मुफ्ती सल्मान अजहरी सहाब को गिरफतार किसने करवाया एक बात दूसरी बात आज हम इस पर भी बात से बात करेंगे कि मुफ्ती सल्मान अजहरी सहाब कब वो रिमांड से बाहर आएंगे और कब उन्हें जेल से रहा किया जायेगा और तीसरी बात हम इस पर भी बात करने वाले हैं कि बरेली शरीफ से है ना सुन्यों के मरकस बरेली शरीफ से मुफ्ती सल्मान अजहरी के तालुक से क्या कुछ बातें आई है क्या कुछ ऐलान हुआ है और चौती बात ये है कि मुफ्ती साहब के साथ कितने और लोगों को गिरफतार किया गिया है तो आप वीडियो को मुकमल अखिर तक ध्यान से जरूर देख लीजिएगा और चैनल पर पहली बार तश्रीफ लाए है तो चैनल को भी जरूर सबस्क्राइब कर लीजिएगा तो जी हाँ दोस्तों हजरत अल्लामा मुफ्ती सल्मान अजहरी साहब को हर कोई इस वक्त जान रहा है अपने तो अपने गहर भी उन्हें इस वक्त जान रहे है उसकी वज़ा ये है कि हर नौजवानों के सीनों में जो आज इश्क मुहबत का नभी कौनें सल्लाव ताला अलही वसल्म के इश्क का और उनकी मुहबत का जो आज चिराग जो है तेज हुआ है ना चिराग के जो लू है वो लू जो तेज हुई है ना वो इन्हों नहीं ते किया है और मैं आपको बतादू कि आज हर कोई शक्स आकाई जुए जान और नभी एक कौनाएं की शरीयत पे मर मिटने का जो जजबा रखता है ये जजबा भी इन्होंने जवानों के दिलों में डाला है जवानों के सीनों में जो डाला है वो मुफ्ती सलमान अजहरी है और आज इन्हें जेल के सलाखों के पीछे किसने भिजवाया है तो मैं आपको बता दूँ कि खुद मुफ्ती सलमान अजहरी सहाब बारहा ये एलान करते रहे कि बहुत सारे चेनल वाले यूटूब वाले जो है वो गलत थमनेल लगा करके लोग लगाते हैं यूटूब पे फिर उसके बाद जो है वहाँ से चेनल वाले उठाते हैं और इसे हाइलाट करके दिखाते हैं कि देखिए फुलान ने क्या कहा है और आपने देखा भी होगा है न के बहुत सारे चैनल वाले ब्यान कुछ और है और थमनेल में लिख देते हैं कि फुला मॉलाना ने हिंदूस्तान में हंगामा कर दिया फुला मुलाना ने फुला धर्म वालों को हिला करके रख दिया फुला मुलाना ने फुला मजहब वालों को उड़ा के रख दिया इस तरह की बाते थमनेल में लिक करके कुछ चैनल वाले चंद कोड़ी के लिए चंद डॉलर के लिए जो है वो किसी की जिन्दगी को दाओं पे लगा देते हैं और ऐसा ही कुछ हुआ मुफ्ती सल्मान अजहरी साहब के साथ के चैनल वाले ने वहाँ पे तो कोई ATS वाले नहीं गए थे वहाँ पे तक्रिष सुनने के लिए कोई खुफिया एजनसी नहीं गई भी थी तो फिर आखिर वहाँ की बात को वाइरल किस ने किया वहाँ पे हला कि वैसी कोई बात नहीं कही गई फिर भी उसे चैनल वालों ने और यूटूबर ने जो है उसे काट छाट करके सिर्फ इतना ही वो लोग अपलोड कर दिये और पूरी तक्रीर उन लोगों ने अपलोड नहीं किया जिसकी वज़ा से इतना बड़ा हंगामा खड़ा हुआ और आज मुफ्ती सल्मान अजहरी साहब जो है वो ATS के ट्रांजेट रिमांड पर है तो कुल मिला करके मैं आपको बता दूँ के आज मुफ्ती सल्मान अजहरी जो रिमांड पर है सिर्फ यूटूबर की वज़ा से और सिर्फ इन चैनल वालों की वज़ा से और दूसरी बात ये है के बरेली शरीफ से क्या कुछ आया है के मुफ्ती सल्मान अजहरी की तरह है ना बहुत सारे लोग हैं जो इक्तिदार में रह करके और धर्म का नाम ले करके मजभब का नाम ले करके वो लोग जो है वो हेट स्पीच दे रहे हैं ना और होट स्पीच देखने के बाद भी वो लोग जो है बाहर बिलकुल खुले सांड की तरह घूम रहे हैं और मुफ्ती सल्मान अजहरी ने कोई हेट स्पीच भी नहीं दिया है कोई इश्तियाल अंगेज तक्रीर भी नहीं की है मगर आज वो रिमांड पर है तो अलमा तौकिर रजाखाँ साहब ने फरमाया कि ये मुसल्मानों के आवास को दबाने की कोशिश की जा रही है और ये गहर गानूनी है कि बगएर नोटिस के किसी को गिरफतार कर लेना बगएर जानकारी के बगएर नोटिस दिये हुए किसी को रिमांड पर ले लेना ये सब गहर कानूनी है और वहां के जो हकूमत है और वहां के जो परशाशन है उसने गलत किया है तो दोस्तो मुफ्ती सल्मान अजहरी के हवाले से अल्मा तौकिर रजा खाने बहुत बड़ी बात ये भी कह दी है कि मुफ्ती सल्मान अजहरी को गिरफतार कर लिया लेकिन मुझे क्यों गिरफतार नहीं किया जा रहा है मुझे गिरफतार करो मैं गिरफतारी देने के लिए तैयार हूँ ये अल्मा तौकिर रजाखाँ साहब ने फरमाया लेकिन कोई भी ATS या कोई भी पुलीस परशाशन उन्हें गिरफ़तार नहीं करेगी क्योंकि उसकी वज़ा ये है कि वो लोग ऐसी आवास को दबाना चाते हैं जिस आवास से मुस्लिम नौजवानों का जजबा बेदार होता है और उनके सीनों में इश्क मुस्तफा रोशन होता है ऐसे आलिमों को जो है वो लोग टार्गेट करके और टार्गेट करने के बाद उन्हें गिरफतार करके उन्हें जेल के सलाखों की पीछे डाल देते हैं और आज आप देख रहे होंगे कि हजरते मौलाना कमर गनी उस्मानी साहब वो आज भी जेल के सलाखों की पीछे हैं तो दोस्तो तीसरी बात ये थी कि मुफ्ती सल्मान अजरी साहब कब रहा होंगे तो मैं आपको बता दूँ के मुफ्ती साहब के साथ घाट कोपर पुलीस इस्टेशन पे बहुत सारे लोग एकठा हो गएते हैं तो वहां पे एकठा होने के बाद मुफ्ती सल्मान अजरी ने अपने अकीदत मंदों से ये भी कहा कि आप लोग यहां से जाएं मैं इन्शाल गलत नहीं किया है पुलीस का हमें सहयोग करना चाहिए परशाशन का हमें सहयोग करना चाहिए मुफ्ती सल्मान अजरी साहब ने फरमाया कि मैंने कुछ गलत नहीं कहा है मैं बहुत जल जो है वो बाहर आउंगा खुद उन्होंने कहा है और अभी इस वक्त जो है मुफ्ती स इस कर लब उस रिमान्च बाहराएंगे, गर्चे सरकारी वकीलों ने 44 दिन का रिमान्च मांगा था, Manगर उन्हेt 14 दिन का रिमान्च नहीं दिया गया, इस मुति सल्मान अजहरी developer के साथ गिरफ़ता हुए हैं, to, मैं आपको बता दूँ के मुफ्ती सल्मान अजहरी साहब के साथ पांच ऐसे लोग हैं जिन्हें पुलीस ने मुंबई के घाट कुपर पुलीस एश्टिसन से गिरफतार कर लिया था ये पांच लोग भी मुफ्ती सल्मान अजरी के साथ साथ ये लोग भी गिरफ़तार में हैं ये लोग भी रीमान पर हैं तो जी हां दोस्तो हमें उम्मीद है कि आप हमारी बापों को मकमल तोर से सही तरीके से समझ गए होंगे असलाम अलाइकुम रहमतुल्ही वबराकाथ